जय मसीह की दोस्तों, चंद लम्हे मसीह के साथ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। परमेश्वर का धन्यवाद करेंगे, एक और खूबसूरत दिन प्रभु ने हमारे जीवन में दिखाया। और आज बात करेंगे हम, जब हम किसी बागीचे में जाते हैं, गार्डन में जाते हैं, तो देखते हैं कितनी सुंदरता, कितनी सुंदर सुंदर चीजें प्रभु ने बना रखी हैं। एक से एक खूबसूरत पेड़ पौधे जो हम कितने भी प्रयास कर लें बना नहीं सकते और इंसान अपनी बुद्धि समझ से नहीं बना सकता, लेकिन प्रभु ने एक एक चीज, एक एक लहर, एक एक बादल, एक एक नदी, समुंदर, पेड़ पौधे, फूल फल, जीव जंतु सब कितना सुंदर बनाया। उत्पत्ति की पुस्तक में हम सब जिक्र देखते हैं कि परमेश्वर ने कैसे कैसे सब बनाया और कहा ये सब अच्छा है। उसके बाद मनुष्य की सृष्टि की, लेकिन हम देखेंगे उसके तीसरे अध्याय में अगर हम जाएंगे तो हम एक जिक्र देखेंगे कि जिसमें लिखा है परमेश्वर ने जितने पशु बनाए उन सब में सर्प धूर्त था, सांप धूर्त था। और आगे जाके हम देखते हैं उसमें पूरी आप घटना आगे देख सकते हैं कि किस प्रकार की घटना का जिक्र है कि परमेश्वर ने तो सब कुछ खूबसूरत बना के दिया, आदम और हवा को सब कुछ दे दिया और कहा तुम यहाँ आनंद से रहो और खाओ पियो और आनंद में रहो, मेरी संगति में रहो। ऐसी सुंदर वाटिका बना के परमेश्वर ने दी स्वयं। लेकिन ये जो धूर्त था सर्प, वो वहां आके क्या बोलता है, जिसको शैतान बोलते हैं, शैतान के एक प्रतीक के रूप में बता रखा है सांप को, कि वो उसने कैसे लुभावने तरीके से बहकाया वहां पर जाके और क्या कहा कि क्या ये सच है कि परमेश्वर ने कहा है कि वो एक पेड़ का फल, तुम्हें किसी पेड़ के फल को मना किया है क्या? क्या ये सच है? क्या शैतान जानता नहीं था? हकीकत में शैतान सब कुछ जानता है, आपसे और मुझसे अधिक जानता है, क्योंकि वो वचन जब हम देखते हैं स्वर्ग से गिराया गया है और वो सब कुछ वास्तविक बातें जानता है, क्या स्वर्ग है, क्या नरक है, क्या प्रभु की योजना है, जानता है। लेकिन गुमराह करने के लिए कैसे आता है मनुष्य के पास, पूछने के लिए स्वयं सवाल करते हुए, क्या ये सच है, ऐसा हुआ वैसा हुआ। और क्या कहने लगा जब हवा ने कहा हाँ नहीं, सब कुछ प्रभु ने हमें दिया, सिर्फ एक फल वो बोला है उस पेड़ का कि वो नहीं खाना। तो सर्प ने क्या कहा, निश्चय तुम नहीं मरोगे, और गुमराह किया। उसको खाने से क्या होगा, वो देखने में सुंदर है, लुभाना है, बहुत अच्छा है, सारी उसकी अच्छाइयां लालच पैदा करने लगा और निश्चय तुम नहीं मरोगे दावे के साथ बोलने लग गया। बल्कि क्या होगा, परमेश्वर के तुल्य हो जाओगे, बुद्धिमान हो जाओगे, समझ खुल जाएगी तुम्हारी।
और उसको सुनने से वो स्त्री आ गई लुभाने वाली बातों में। और उस परमेश्वर ने जो सब कुछ दिया है, इतनी बड़ी योजना बनाई है, प्रेम किया है, जिसके हाथों की आप रचना है, और उसको मान लिया उसने एक तीसरे व्यक्ति की बात को बीच में आके। ऐसा ही आज आपके मेरे जीवन में भी होता बहुत बार कि जब हम अपनी कोई स्वर्गीय बात बताते हैं, दर्शनों की बात बताते हैं, मेरे भी साथ हुआ है, आपके भी साथ होता होगा, तो क्या तीसरा व्यक्ति आके कुछ और बात, नया बात बोलेगा, ट्विस्ट करके बात बोलेगा, और कई बार परमेश्वर के ही नाम की बात बोलेगा, प्रभु का नाम यूज करेगा, प्रभु का वचन यूज करेगा, सब कुछ यूज करेगा, लेकिन शिक्षा वो गलत होगी, वो शैतानी शिक्षा होगी, लुभाने वाले तरीके से। यहाँ पर देखिए, शैतान ने कोई डरावने तरीके से नहीं आके कहा कि वो कोई दानव के रूप में था और वो बहुत भयानक था, लेकिन उसने लुभाने वाले तरीके से कहा वो तो अच्छा है, देखने में अच्छा है, खाने में अच्छा है, लुभावना है, ये सब करा और निश्चय तू नहीं मरेगा। बहुत सारे लोग कहते हैं तो मरे कहाँ थे, आदम और हव्वा मरे नहीं थे, बल्कि उन्हें बस वहां से हटा दिया था, गिरा दिया था उस स्वर्ग की वाटिका से। लेकिन वो नहीं जानते ये आत्मिक मृत्यु की बात है। प्रभु के संगति से दूर हो जाना क्या कितनी बड़ी जीवन की बात खो देना है, मृत्यु की ही ओर चलना है। लेकिन प्रभु दयालु है, फिर भी उसने उनको खत्म नहीं कर दिया, फिर भी प्रभु ने उनको मौका दिया और फिर भी प्रभु ने ये सारी बातें करी। कहने का मतलब ये है कि आज हम किसकी आवाज को सुन रहे हैं, किसकी बात को हम सुनते हैं, किसके लिए हमारे कान खुले हैं और किसके लिए हमने अपने कानों को बंद कर दिया है। हकीकत में आज दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हमें जब उनकी बातें सुनते हैं बहकावे में आ जाते हैं। जब वो मीठी मीठी बातें करते हैं, प्रेम की बातें करते हैं, भाई बहन की बातें करते हैं, पुत्र पुत्री की, बेटे बेटियां की, या आपकी अच्छी अच्छी बातें आपको बोलते हैं, हम हमारे कान क्या है, प्रशंसा सुनना चाहते हैं, अच्छी बातें सुनना चाहते हैं। हम सोचते हैं मैं निश्चय नहीं मरूंगा, मैं क्या खुदा के तुल्य हो जाऊंगा, सुन लिया इसने। और अपने आप भी खाया फल हव्वा ने और आदम को भी खिलाया। उसके बाद जब परमेश्वर आया और पूछा सब, तो क्या हुआ, एक का दोष दूसरे ने लगाया, दूसरे ने उसके ऊपर, मतलब लगाते चले गए, मैंने नहीं इसने करा, इसने नहीं इसने, इसने नहीं इसने, वही आज तक चला आ रहा। शैतान के जब प्रलोभन में हम आ जाते हैं, गलत कामों में पड़ जाते हैं, हर एक ने किया होगा, कोई ऐसा नहीं दुनिया में जो कहे मैंने कुछ किया ही नहीं है गलत, मैं शुद्ध हूं बिल्कुल। तरह तरह की कमियां हैं, और जब हो जाती है, जब पकड़े जाते तो हम बोलते हैं मैंने नहीं, इसने, इसने नहीं, उसने, जैसे उसने करा। हव्वा ने कहा मुझे तो ये स्त्री ने खिलाया जो आपने मुझे दी, स्त्री ने कहा मुझे तो उसने कहा सांप ने। दोष दूसरे पर डाल दिया। किसी ने भी कहा हमने क्यों माना, हमने क्यों सुना, न केवल सुना, न केवल यकीन किया, बल्कि प्रैक्टिकली कर भी लिया वैसा ही काम। वही प्रभु का वचन आज आपसे मुझसे बोल रहा है, जो बार बार है, शैतान गरजने वाले सिंह के समान इस ताक में रहता है, किसको पकड़े और फाड़ खाए। सावधान रहो, सावधान रहो, सावधान रहो। और कितनों को तो है मेरे ही नाम से आएँगे, मसीह का नाम लेते रहेंगे। क्या ये सच है खुदा ने ये कहा, क्या ये झूठ है खुदा ने ये कहा? कई बार तो पुराने पुराने दर्शनों की बात हम बताते हैं किसी को, इतनी पुरानी सालों हो गए और प्रभु वही योजना बिल्कुल एग्जैक्टली वैसे ही पूरा कर रहा है, लेकिन कोई नया व्यक्ति बीच में आके बोलने लगे ये तो तुम्हें इसकी वजह से हुआ, ये उसकी वजह से हुआ, ये इस इंसान की वजह से हुआ, वो उस इंसान की। जो प्रभु के दर्शन हैं इतने सालों से और अक्षर अक्षर पूरे हो रहे हैं, वो मनुष्य के योजना से नहीं हो रहे पूरे। मनुष्यों को वो इस्तेमाल कर सकता है प्रभु, जरिया बना सकता है, लेकिन प्रभु ने जो कहा है वो निश्चित रूप से पूरा होता है, उसमें कोई इधर से उधर हो नहीं सकती बात। तो मनुष्य नहीं है झूठ बोले, झूठे वायदे करे। तो प्रभु ने जब योजना बनाई और सब कुछ दिया और कह दिया सिर्फ एक वो चीज नहीं खाना, लेकिन आप बहकावे में आ गए, ये क्यों कहा, वो क्यों कहा। वही आज होता है बाइबल की सच्ची शिक्षाओं में, सच्ची गवाहियों में, सच्ची बातों में, आत्मिक बातों में। जो बोलने लगते हैं ऐसा नहीं हो सकता, वैसा नहीं हो सकता, कोई नई शिक्षा पेश करने लगते हैं मसीह के ही नाम से, Yeshu Masih के ही नाम से। आज बहुत सारी झूठी शिक्षा है और उनको, उनसे सावधान रहने के लिए बात कोई दोष लगाना नहीं। प्रभु चाहता है कि हम भले और बुरे का फर्क जाने, इसीलिए आत्मा के वरदानों में एक वरदान रखा गया है, आत्मा की परख का वरदान। चंगाई के वरदान है, शिक्षा के वरदान है, अन्य भाषा, भविष्यवाणी, जितने सारे वरदान हैं उनमें एक वरदान है आत्माओं की परख का वरदान। क्यों रखा है प्रभु ने? और पूरे वचन में बार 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 क्यों बोल रहा है सावधान रहो, सावधान रहो, सावधान रहो? इसीलिए, इसीलिए कि ऐसे लोग आएँगे मीठी मीठी बातें करके, मीठी मीठी, उसने तो तुझसे ये इसलिए कहा ताकि ये ना हो, ताकि वो ना हो, इसका तो फल इतना अच्छा है, इतना अच्छा है। ऐसे ही झांसे में आप और मैं सीधे भोले भले लोग आ जाते हैं, एक बार, दो बार, तीन बार, लेकिन प्रभु चाहता है आप सावधान हो जाओ। और अब क्योंकि प्रभु का आना निकट है और हम अंतिम समय में चल रहे हैं, जरा हमारा समय किन बातों पे चल रहा है, किन रास्तों पे चल रहा है। बिल्कुल मजबूत हो जाए, उसके अस्त्र शस्त्र धारण कर लो, आत्मा के वरदानों से भरपूर हो जाए प्रबल रीति से, सच्चे वचन से। क्योंकि जब मसीह का आना हो और लिखा है आपकी हर एक बात का लेखा जोखा, आपके विचारों तक का, विचार को मैं जानता हूँ, दूर से ही समझ लेता हूँ, तब क्या हम कहेंगे मैंने ये इसलिए किया उसने कहा था, क्योंकि उसने ये करा, उसने वो करा, उसने वो करा, किसी ने भी कुछ करा, उसका जीवन तो आपने है भोगना, उसका परिणाम आपने और मैंने है भोगना। इसलिए शैतान ने कुछ भी कहा या नहीं कहा, अंजाम तो आदम हवा को भुगतना पड़ गया, और साथ में आदम को भी, जिससे सिर्फ उसकी पत्नी ने कहा ऐसा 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 कर ले। कहने का मतलब ये है, किसकी सुन रहे हैं, किसकी बात में हाँ कर रहे हैं, किसकी बात में हम शामिल कर रहे हैं, कहीं बहुत बड़ी स्वर्गीय योजना आपके और मेरे हाथों से न चली जाए। इस कारण से प्रभु आज के वचन से हम सबको आशीष दे, हमारे साथ बने रहे। आने वाले दिनों में आत्मिक बातों पर चर्चा करेंगे प्रभु की पवित्र आत्मा के बारे में। पवित्र आत्मा क्या है, उसके वरदान क्या है, कैसे हासिल करें, स्वर्ग की बात, नरक की बात, शैतान की बात, दुष्ट आत्मा की बात, रिश्तों की बात, मृत्यु के बाद क्या है, क्या क्या होगा, सब बाइबल में ही लिखा है। कोई नई बात कहीं से कोई उठा के नहीं ला रहा। लेकिन बात यह, हम इसे भूले बैठे हैं। हम क्या बस सुनना चाहते हैं, मुझे चंगाई कैसे मिले, मुझे धनवान में कैसे हो जाऊं, मेरा चमत्कार कैसे हो जाए, मेरी मनोकामना कैसे पूरी हो जाए, जिससे मैं चाहूं उससे शादी कैसे हो जाए। सब कुछ तोड़ मरोड़ के सिर्फ जो हम ख्वाहिशात इस दुनिया में पाना चाहते हैं उतनी सी बात हम चाहते हैं, लेकिन प्रभु हमें उससे कहीं अधिक देना चाहता है, कहीं अधिक। तो शैतान की बातों में, प्रलोभन में ना आए, लेकिन प्रभु की उन बातों के लिए हम आंखें खोल लें, कान खोल लें, आत्मिक आँख, आत्मिक कान, जो इंसानी आंख और कान नहीं देख सुन सकते, वो प्रभु देना चाहता है आपको और मुझे, प्रत्येक को जो भी चाहे, और मुफ्त में। पहली बात है मुफ्त में और सबके लिए, कोई भी इसमें बीच में टैक्स नहीं लगा सकता। परमेश्वर ने किसी को बीच में ये ठहरा नहीं रखा है कि उसके नाम से हम पैसा पाएं या शोहरत पाएं या नाम पाएं और सब तरह की मिलावटें करें, सब तरह की मिलावट। मन खेदित है परमेश्वर का इन बातों से। जैसे कि आदम और हवा को सब कुछ देने के बाद जब ढूंढता हुआ आया, वो उसकी प्रेजेंस से छुप गए, छुप गए, भाग गए, क्योंकि उन्होंने गलती की, शर्मिंदा हो गए। आज कहीं मसीह का जब आना हो, क्या हम उससे दौड़कर मिलने जाएंगे खुश होके, या छुप के जाएंगे, छुप जाएंगे अपने पापों की वजह से? मैं कौन सा मुंह दिखाऊं, वचन बोला है। लोग क्या कहेंगे, भाग के पहाड़ों मेरे पे गिर जाओ, मैं कहाँ भागूं, कहाँ छुपूं, कैसे जाऊं। लेकिन जो ईमानदार रहेंगे, जो खरे रहेंगे, दुख निंदा सहने के बावजूद भी, उनके लिए लिखा है धन्य है।
विश्वास योग्य दास, तो थोड़े में विश्वास योग्य रहा, मैं तुझे बहुत वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा। आज के वचन के जरिए परमेश्वर हम सबको आशीष दे। जय मसीह की।